Royal infill classic V sa 6 का axillator кे 무슨 होट चुट चुका है तो इसको Свटिर कर रहा है नया यह पर去iencia का screw को इसी तरह उपन कर लेना ए Tips Axillator cable को अश Natrack के बहार निकालना है यह पर देख सकते हो बीच में इसे ही खुत चुका है तो आगे नीचे की साइड से हमें ऐसे ही निकालना है यह बेटरी बोक्स को ओपन करके यहीं पे एक नॉट रहेगा इसको ओपन करके आरसा नीचे हमें निकाल लेना है वहीं पेसे भी और जैन्योन रोयल इंफिल का एक्सिलेटर केबल डाल रहे हैं 190 रुपय कुछ MRP है और जैसे हमने ओपन किया था वैसे इसको फिक्स करना है यह में फिक्स करके माउटिंग का नॉट फिक्स करना है फिर यहीं पर थोड़ा दिक्कत आएगा बट आराम से लगाओगे तो सही से लग जाएगा बाकी चोट को लाइक किजिए सब्स्राइब